हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का न्यूज़ फॉर यू के यूट्यूब चैनल पर, जो कि गोल्डन एरा एजुकेशन का ही एक सेकेंडरी चैनल है। ठीक है, सो गाइज ये चैनल हम शुरुआत कर रहे हैं एक बहुत ही स्पेशल सीरीज़ से, और ये एक तेरह वीडियोज़ की एक स्पेशल सीरीज़ इस चैनल पर हमने अपलोड की है। इस सीरीज़ के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ थोड़ा सा, फिर उसके बाद में हम हमारे वीडियो को कंटिन्यू करेंगे। तो देखिए, यहाँ पे तेरह वीडियोज़ इस सीरीज़ में हमने अपलोड किए हैं। प्रत्येक वीडियो में आपको टॉप 25 करंट अफेयर के क्वेश्चन मिलने वाले हैं। हर महीने का एक वीडियो मिलेगा, यानी कि जनवरी 2018 से लेके और उसके बाद में जनवरी 2019 तक के ये वीडियोस हमने क्रिएट किए हैं, तेरह वीडियोस। हर महीने की हर वीडियो में आपको जो है करंट अफेयर मिलेगी। टोटल 25 क्वेश्चन एक वीडियो में मिलेंगे। तो ये चीज़ आपको क्लियर हो ही होगी। उसके बाद में बात करते हैं पीडीएफ की। तो देखिए, आपको यहाँ पे आपकी सुविधा के लिए टोटल तेरह वीडियोज़ की केवल एक ही पीडीएफ हमने तैयार की है। यानी कि तेरह वीडियोज़ में हर वीडियो में पच्चीस क्वेश्चन है, तो तेरह में कितने हो गए, लगभग ये हो गए तीन सौ पच्चीस। ठीक है, तो पूरे इस पूरे क्वेश्चंस का एक ही पीडीएफ हमने तैयार किया है, जो आपको हर किसी वीडियो की नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। लेकिन आपको बता दें फ्रेंड्स, ये जो पीडीएफ है ये पीडी पीडीएफ रखी गई है। आपको केवल उसके लिए थोड़ा सा दस रुपये का एक चार्ज आपको पे करना पड़ेगा, उसके बाद में आप उसे डाउनलोड कर पाएंगे। ठीक है, तो ये इतना सा आप कर लीजिएगा। तो चलिए अब शुरू करते हैं। ये वीडियो हमारा जनवरी का वीडियो है, उसके बाद में नेक्स्ट वीडियो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, या फिर यहाँ पे लास्ट में, इस वीडियो के लास्ट में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर नीचे आपको प्लेलिस्ट में लिंक मिल जाएगा। कहीं से भी आप सेकंड वीडियो देख लीजिएगा फरवरी का, उसके बाद मार्च देख लीजिए, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, इस तरीके से पूरे तेरह वीडियो आप एक बार कंप्लीट कर लीजिएगा। बहुत ही सेलेक्टेड क्वेश्चन इसमें डाले गए हैं। तो अब शुरू करते हैं। पहला जो जनवरी का हम यहाँ पे बात कर रहे हैं क्वेश्चन है, भारत के नवनियुक्त विदेश सचिव कौन बने हैं? तो आपका सही आंसर होगा विजय केशव गोखले। ये जो जनवरी 2018 में घटनाएं घटित हुई है वो इस वीडियो में हम चर्चा कर रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो एसबीआई है, इसने हाल ही में आधार रेट जो है अपनी जो बेस रेट होती है उसमें कटौती की है। इसके बाद में जो नई बेस रेट है एसबीआई की वो कितनी रखी गई है? आंसर होगा एट पॉइंट सिक्स फाइव प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में संपन्न रणजी ट्रॉफी क्रिकेट टूर्नामेंट का खिताब किस टीम ने जीता है? आंसर होगा आपका विदर्भ ने। ये 2018 की बात कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा हम जनवरी 2018 की। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में जूट पैकेजिंग मटेरियल एक्ट अठारह सॉरी उन्नीस सौ सत्तासी के अंतर्गत कितने प्रतिशत खाद्य पदार्थों की जूट पैक जूट पैकिंग जूट के थैलों में अनिवार्य कर दी है?
आंसर होगा नब्बे प्रतिशत। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। देखिए इस एक्ट के तहत गवर्नमेंट ने जितने भी जो कोई भी प्रोडक्ट बनाती है कंपनी, कोई भी उत्पादक करती है, चीनी वगैरह जैसे होती है, तो उसका जो नब्बे प्रतिशत जो मतलब कि उत्पाद है वो अब उसको जूट के थैलों में, जो जूट के बोरे आते हैं उनमें पैक करना पड़ेगा। ये यहाँ पे गवर्नमेंट ने लागू कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में जोजिला सुरंग परियोजना को मंजूरी दी है, इसके संबंध में निम्न में से कौन से कथन सही है? बात कर रहे हैं जोजिला सुरंग की, तो आपका दूसरा और तीसरा कथन सही है इस सुरंग परियोजना के बारे में, ठीक है। दूसरा कथन क्या बोल रहा है कि इसका मकसद कश्मीर घाटी तथा लद्दाख के बीच में संपर्क सुविधा उपलब्ध करवाना है, तो ये दूसरा कथन सही है। और तीसरा कथन जो जोजिला दर्रा है वो कहाँ स्थित है? जो श्रीनगर, कारगिल और लेह राष्ट्रीय मार्ग है उस पर ये जोजिला दर्रा स्थित है, ठीक है। वहीं पे इसका सुरंग का निर्माण किया गया है। तो ये दोनों ऑप्शन आपके सही है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है अपना, महाराष्ट्र ओपन या चेन्नई ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2017 के खिताब पर जीत दर्ज की है, ये इसके विजेता कौन है? जिल सिमोन इसके विजेता हैं। महाराष्ट्र ओपन को चेन्नई ओपन के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, हाल ही में जारी लॉजिस्टिक सूचकांक में पहला स्थान किसे प्राप्त हुआ है? आंसर होगा आपका गुजरात को। गुजरात को जो लॉजिस्टिक सूचकांक है इसमें जो है पहला स्थान मिला है। और इस सूचकांक में क्या होता है, निर्यात को बढ़ावा देने और आर्थिक वृद्धि के लिए जो राज्य आगे हैं उन्हीं को इस रैंकिंग में जो है फर्स्ट रैंकिंग दी जाती है, ठीक है। तो ये गुजरात इसमें पहले स्थान पर रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही भारत ने अब तक का सबसे तेज और पहला मल्टी पेटा फ्लॉपेक्स सुपर कंप्यूटर जो है वो स्थापित किया है, और इस संदर्भ में कुछ कथन दे रखे हैं, कौन सा सही है? तो आपका सही आंसर होगा एक दो तीन, तीनों कथन इस सुपर कंप्यूटर के बारे में सही है। पहला कथन बोल रहा है कि यह कंप्यूटर पुणे में स्थापित किया गया है, सही है। इसका नाम प्रत्युष है, सही है। और इसका कार्य क्या होगा, मौसम और जलवायु का पूर्वानुमान लगाना या उसमें सुधार लाना, ये भी सही है। अंतर्राष्ट्रीय जो भारतीय अनुसंधान संगठन है इसरो, उसके अध्यक्ष कौन बने हैं? नए अध्यक्ष के सिवन बने हैं। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, पूछा भी गया है एग्जाम्स में। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैलप इंटरनेशनल के सालाना सर्वेक्षण में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को विश्व के शीर्ष लोकप्रिय नेताओं में कौन सा स्थान दिया गया है? आंसर होगा आप इसको इनको स्थान दिया गया है तीसरा, ठीक है, थर्ड स्थान पर रखा गया है। जो सबसे लोकप्रिय नेताओं की सूची थी गैलप इंटरनेशनल ने जारी की थी उसके अंदर।
बिहार के किस स्थान पर धर्म धम्म पर चौथे अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया था? राजगीर में किया गया था, ठीक है। बिहार राजगीर में चौथा अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ था धर्म धम्म पर। वर्ष 2016 भारत में पाँच वर्ष की आयु तक के प्रति हज़ार शिशु मृत्यु दर कितनी थी? तो ये थी थर्टी नाइन, ठीक है। ये रिपोर्ट जारी की गई थी 2018 में, जिसके अनुसार भारत में जो पाँच साल से कम के जो बच्चे हैं उनकी प्रति हज़ार पर मृत्यु दर कितनी थी? उनतालीस थी, ठीक है। ये आप ध्यान रख लीजिएगा। आर्थिक लोकतंत्र सम्मेलन 2018 कहाँ आयोजित किया गया था? ये किया गया था थाने में, जो महाराष्ट्र में है थाने, वहीं पे 2018 का जो आर्थिक लोकतंत्र सम्मेलन है वो आयोजित किया गया था। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, मोताइनाई ग्रेडमा नाम की एक पुस्तक है, वो चर्चा में रही है। ये पुस्तक किस भाषा में लिखी गई है? ये लिखी गई है जापानी भाषा में। फुटबॉलर रोनाल्डो ने हाल ही में अपने खेल जीवन से संन्यास लेने की घोषणा की है। उन्होंने किस देश की टीम से अपना अंतिम विश्व कप खेला था? ये खेला था इन्होंने दोस्तों, जो यहाँ पे अर्जेंटीना है, इसी से जो है, सॉरी ब्राज़ील से, ठीक है, ब्राज़ील होगा आपका राइट आंसर। तो ब्राज़ील से इन्होंने अपने करियर को जो है लगाम लगाई थी। बच्चों को दिया जाने वाला राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार के तहत 2018 का भारत पुरस्कार किसे दिया गया है? कुमारी नाजिया को दिया गया है। जो भारत पुरस्कार है 2018 का किसे दिया गया है? कुमारी नाजिया को। भारत ने ब्लाइंड विश्व कप क्रिकेट टूर्नामेंट 2018 का खिताब किसे पराजित करके जीता है? पाकिस्तान को पराजित करके जीता था। हाल ही में जारी वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धात्मकता के नियंत्रण सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान दिया गया है? यहाँ पे हम बात कर रहे हैं जो वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक 2018 है, उसमें भारत को कौन सा स्थान मिला है? इक्यासीवा स्थान मिला था। नेक्स्ट, साहित्यकार आनंद प्रकाश दीक्षित को हाल ही भारत भारती सम्मान से अलंकृत किया गया है। यह सम्मान किसके द्वारा दिया जाता है? उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा द्वारा दिया जाता है, जो भारत भारती सम्मान है। भारत के वर्तमान मुख्य निर्वाचन आयुक्त ये हैं, जो यहाँ पे ओम प्रकाश, सॉरी यहाँ पे जो ओम प्रकाश रावत है, ठीक है, ये आपका सुनील अरोड़ा होगा इसका आंसर। देखिए अभी अगर मैं वर्तमान की बात करता हूँ तो यहाँ पे अभी प्रेजेंट में 2019 में जो है वो है सुनील अरोड़ा, जिनकी नियुक्ति की गई थी नवंबर 2018 में इनकी नियुक्ति की गई थी, नवंबर दिसंबर में। लेकिन यहाँ पे हम जनवरी की बात कर रहे हैं तो उस टाइम पे ओम प्रकाश रावत थे, लेकिन एग्जाम में करंट पूछा जाता है मुख्यतः, तो आपको सुनील अरोड़ा ही ध्यान रखना है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही घोषित वीरता पुरस्कारों के संदर्भ में निम्न में से कौन सा मिलान सही सम्मिलित है? आंसर होगा एक दो तीन, यानी कि तीनों मिलान सही सम्मिलित है। यहाँ पे अशोक चक्र 2018 का किसे दिया गया था? ज्योति प्रकाश निराला को दिया गया था। कीर्ति चक्र दिया गया था मेजर विजय सिंह बिष्ट को, और जो शौर्य चक्कर है वो किसे दिया गया था? जो मिलिंद किशोर खैरनार है इसको दिया गया था। तो ये तीनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने पहली बार वर्ष के हिंदी शब्द की घोषणा की है, यह शब्द कौन सा है? आधार शब्द। 2018 का ऑक्सफोर्ड ऑफ द मतलब ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने एक वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया था और वो कौन सा था? आधार था। Indonesia Masters World Tour Super 500 में भारत की बैडमिंटन खिलाड़ी साइना नेहवाल उपविजेता रही थी। इस प्रतियोगिता का फाइनल मुकाबला नेहवाल ने किसके साथ खेला था? सही आंसर होगा ताई जुइंग जो है, इन्हीं के बीच में ये फाइनल खेला गया था साइना नेहवाल और ताई जुइंग के बीच में, जिसमें विजेता ताई जुइंग रही थी और साइना नेहवाल उप विजेता रहे थे। नेक्स्ट देखिए, भारत के वर्तमान विदेश सचिव पूछा गया है, तो विजय केशव गोखले, ये रिपीट हो गया शायद क्वेश्चन, ठीक है, तो ये चीज़ आप ध्यान रख लीजिएगा। न्यू वर्ल्ड वेल्थ की हाल ही रिपोर्ट के अनुसार दुनिया के सबसे धनी देशों की सूची में भारत का छठा स्थान है। इस सूची में प्रथम तीन स्थान पर क्रमशः कौन से हैं? क्रमशः इसमें पहले स्थान पर है अमेरिका, दूसरे स्थान पर चीन और तीसरे स्थान पर है जापान। ठीक है, पहले दूसरे स्थान तीसरे की हमने बात की है। मुख्यतः भारत के बारे में पूछा जाता है तो भारत जो यहाँ पे न्यू वर्ल्ड वेल्थ रिपोर्ट के अनुसार सबसे धनी देशों की सूची में कौन से स्थान पर है? छठे स्थान पर है भारत। नेक्स्ट, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने हाल ही न्यायाधीशों के वेतन में बढ़ोतरी से संबंधित विधेयक को मंजूरी दी है। इसके बाद भारत के मुख्य न्यायाधीशों का मासिक वेतन कितना हो गया है? काफ़ी अच्छा यहाँ पे क्वेश्चन है, दो पॉइंट अस्सी लाख रुपए अब जो है नया वेतन है मुख्य न्यायाधीश का। ठीक है, सो गाइस ये थे जनवरी के टॉप 25 करंट अफेयर के क्वेश्चन। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। फरवरी की जो वीडियो है उसको देखने के लिए आप यहाँ पे इस लिंक पे क्लिक कर दीजिएगा आई बटन पर, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया गया है, वहाँ पर क्लिक करके आप फरवरी की वीडियोस देख लीजिएगा। उसके बाद मार्च की देख लीजिए, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, इस तरीके से पूरी तेरह वीडियोज़ आप देख लीजिएगा। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर कीजिएगा अपने व्हाट्सअप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप पर, और वीडियो पसंद आई तो लाइक और सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, नहीं किया है तो ठीक है। Thank you so much for watching us. धन्यवाद।